तुमस्कार दोस्तों आज हम देखने वाले हैं बहुत इंपॉर्टन टॉपिक के उपर डिस्केशन वो है कि MSME को अगर हम पेमेंट डिले करेंगे तो क्या होगा income tax में, क्या होगा GST में, क्या होगा company law में और इसका impact तो ये budget के अंदर एक amendment आई है जिसको हमको पड़ाई करना है और फटा-फट देखते हैं कि क्या आशर होने वाला है इंडस्टी के उपर बहुत important discussion हम आज करने वाले है तो सबसे पहले introduction देखेंगे फिर new proposal income tax में क्या आया है फिर GST में भी क्या होता है अगर delay payment करते हैं हम और सबसे important की कौन है MSME sector और कैसे उसमें registration ले इसका benefit ले और सबसे important और सबसे last discussion वो है impact on sellers और buyers तो दोस्तों देखते ही ये वीडियो आखरी तक जहां पर हम देखेंगे कि क्या होने वाला है impact हमारे buyers के उपर और हमारे sellers के उपर इस proposed amendment का तो क्या है income tax में ये नया proposal आया हुआ income tax के अंदर section 43b इसके अंदर एक provision आ रही है वो ये कहती है in the cases where deduction of expenses is allowed only when actual payment to supplier has been made तो दोस्तों पैसा देगे तो ही income tax का deduction मिलेगा तो government ने यहाँ पर proposal बनाया है कि कोई भी व्यक्ति अगर MSME याने मद्यम और लगू विद्योग छोटे उद्योगों से अगर माल खरिकता है services लेता है और MSME Act के इसाप से उसका अगर कोई agreement है return agreement तो उस time period के इसाप से जिसमें 45 दिन के अंदर payment करना जरूरी है नहीं तो 15 दिन के अंदर payment करना जरूरी है तो अगर किसी ने माल खरिदा है छोटे लोगों उद्योजक से या दुकानदारों से या service provider से और उनको अगर timely payment नहीं किया तो वो खर्चे का deduction नहीं मिलेगा और ये पर्मान डिस अलाव होगा दोस्तों ये बहुत बड़ा बात है इसके उपर आगे भी चर्चा करेंगे क् final proposal के अंदर जब act pass होगा next what will be the impact in GST दोस्तों GST के अंदर already section 16 है ये कहता है कि 180 दिन के अंदर अगर payment नहीं करेंगे तो ITC reverse करना पड़ेगा और payment भी करना पड़ेगा इस budget के अंदर इसकी specific और भी clarity आई है interest के payment की तो अगर 6 मेने के ऊपर अगर payment नहीं किया तो ITC की भी मार पड़ेगी और ये सभी के लिए लागो है इसमें MSME भी आ जाते हैं next company law के अंदर क्या है जो भी बड़ी बड़ी companies है या जो companies registered है उनको company law के अंदर कोई ऐसा dis allowance का प्रावधान तो नहीं है पर उनको जो भी MSME vendors है उनके disclosure देना है कि कितना पुराना schedule है कितनी outstanding है आपकी MSME सेक्टर की और ये financial statement में balance में देना पड़ता है तो कही ना कही सरकार को ये बात मालूम पड़ेगी कि कितना payment आपने रोका है जिसके basis पे income tax वाला dis allowance कर सकता है तो ये एक बहुत बड़ी बात है जिसको याद रखना पड़ेगा जिन जिन नोंने company में registered किया है उनके लिए आगे तो ये प्रावधान बहुत important होने वाला है अब MSME का अगर ये आता है तो इसके अंदर कौन-कौन registered हो सकते हैं तो MSME के अंदर micro enterprises, small enterprises, medium enterprises आते हैं investment plant and machinery यान equipment में जिनके एक करोड के नीचे है turn over 5 करोड के नीचे है small के अंदर 10 करोड के अंदर turn over है 50 करोड के अंदर turn over है या medium enterprises जिनका 50 करोड के नीचे investment है और 2500 करोड के नीचे इनका turn over है तो ये लोग MSME के अंदर registration ले सकते है उद्यम registration लेना है उद्यम के portal के उपर जाईए और इसका registration दिलाईए तो ये कई लोगों को helpful होगा अपने taxpayers के लिए अपने छोटे-छोटे करदाताओने इसका registration लेना चाहिए इस amendment का आगे बहुत इनको फाइदा हो सकता है अब देखते है कि क्या इसका परिणाम होगा परिणाम ये है कि government हर बार लगों उद्योगों के लिए मद्यम उद्योगों के लिए छोटे उद्योगों के लिए फाइदे की चीजे लाती है लोंस लाते है कहीं पे schemes लाती है बट ये income tax में ऐसा law लाया है first time कि government boost करना चा रही है ये sector का working capital कि आपको पैसा सही समय पे मिले बड़ी मचली छोटे मचली को ना खाए और overall impact ये रहेगा कि small and medium उद्दो जोगों के लिए इससे बहुत फाइदा होगा अब आखरी में देखते है कि क्या है impact small delay but big trouble ये कैसे होने वाला है seller के लिए वो MSME में registered चाहिए buyer कोई भी हो ये applicable हो जाएगा income tax में क्योंकि income tax is applicable for every business and profession 43B section ये buyer seller के लिए beneficial है buyer के लिए इसकी hardship रहेगी seller को बेशने वाले को payment time से मिलेगा अगर ये delay हो गया तो बड़ा तकलिफ होगा deduction लेना है तो time payment करना पड़ेगा और अगर delay होता है तो seller ने इसको कहां report करना है अभी तक कहीं नहीं आया है बड़ अगर delay होती है बायर के इससे तो कहीं ना कहीं income tax में उसको खुद को return के अंदर या tax audit के अंदर या assessment के अंदर AO disallow कर देगा और अगर delay हो भी गया तो seller को आज नकल पैसा मिली जाएगा बड़ बायर के लिए ये permanent dis allowance हो जाएगा income tax भरना पड़ेगा तो दोस्तों बहुत बड़ा impact ये आ रहा है इस amendment का खूब चर्चा हो रही है और भी इसके उपर क्या आता है वो देखेंगे हम तो ये रही अपनी summary के हम को कई लोगों को register कर लेना चाहिए अगर हम खुद भी इसमें register होते है MSME तो कर लेना चाहिए और आगे वो number उद्यम registration correspondence में invoice में सारे letters पे email पे code कर सकते है तोटा सा ये payment का issue रहेगा पर delay हो गया तो बड़ा trouble होगा इसका awareness create करना जरूरी है accounting में भी उस हिसाब से creators की bifurcation करना पड़ेगा और देखते हैं कि आगे ये act pass होने तक क्या इसका सुरूब आता है तो दोस्तो ये था एक बहुत important discussion करनीती का आपके कुछ भी issues हो तो जरूर मुझे भेजिए तो देखते रहिए करनीती का YouTube channel धन्यवाद